आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ प्रियातिवारी शुरुआत करते हैं बुलेटिन की जम्मु कश्मीर के नेताओं के साथ सर्वदलिय बैठक के बाद प्रधान मंतरी नरेंद मोदी ने इसे विकास के प्रयास की दिशा में एक महत्वपूर कदम करार दिया प्रधान मंत्री मोदी ने ट्विट करते हुए कहा जम्मू कश्मीर के नेताओं के साथ बैठक एक विक्सित और प्रगती शील जम्मू कश्मीर की दिशा में चल रही प्रयासों में एक महत्वपूर कदम है पीम मोदी ने कहा कि जम्मु कश्मीर से परी सीमन की प्रक्रियातेश गती से पूरी होनी है ताकि वहाँ विधान सभाचुनाओ करा जा सके और एक निरवाचित सरकार का गठन हो सके जो प्रदेश में के के विकास को मजबूती दे वहीं जम्मू कश्मीर के नेताओं के साथ सर्वदल ये बैठक के बाद प्रधार मंत्री ने सिल सिलेवर ट्विट कर ये भी कहा है कि सरकार की प्रार्थमिक्ता के इंदिशास्त प्रदेश में जमीने इस्तर पर लोकतंद्र को मजबूत करना है रुकर्तियंगली खबर के ओर दूसरे राज्यों में कोरोना वारस के ने वेरियन डेल्टा प्लस से संक्रमित मरीज पाए जाने के बाद अब उत्तर प्रदेश में अलर्ड घोशित किया गया है यहां फ्राल यूपी में अभी कोई रोगी नहीं मिला है ऐसे में मुख्यमंत्री योगी आजितनात ने दूसरे राज्यों के सीमा से सटे जिलों में बाहर से आ रहे लोगों का सैंपल लेकर उसकी जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए किंग जॉर्ज मेडिकल उनिवर्सिटी य यह सभी जरूरी उपाय किये जा वहीं विशेशगों ने यह सला दी है कि सरदर्द सर्दी जुखाम की कार लगातार नाग बैने और गले में हो रही खराश को नजर अंदाज ना करे अब तक जो रोगी मिले हैं उनमें यह लक्षर पाएगे हैं वहीं मुख्यमंत्री योग याद इतनात ने कहा है कि हवाई अड़े रेलवे स्टेशन वा बस अड़े पर भी पूरी सतर्कता वरती जाए खतरनाक डेल्टा प्लस वैरियंट से बचाने के लिए सभी जरूरी उपाय भी करने बेहद ही जरूरी हैं अब तक जो रोगी मिले हैं उनमें यह लक्षर भी पाय जा चुके हैं जानकारी के अनुसार इसकी शादी 2011 में हुई थी वही शादी के बाद से ही लगा था अतिरिक्त दहेज की डिमांड को लेकर बेटी को प्रितारित किया जा रहा था आरोप है कि दो साल पहले उसे घर से भी निकाल दिया था समाज के लोगों द्वारा पंचात कर बेटी को फिर से घर में प्रवेश दिलाया गया लेकिन फिर हुए विवात के बाद नवी वाहिता ने आत्मत्या खर ली मैं पुलिस ने शुफ को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है और साथ ही साथ आगे की कारवाई भी शुरू कर दी है पुलिस नांग 24 जुन को प्राता अलगवक साथ बजे थाना बनना देवी पर इवेंट प्राप्त हुआ कि एक महिला की बॉड़ी प्राप्त हुई है तो आपको बता दे कि दूसरे राज्यों में कोरोना वारस के नए वैरियन डेल्टा प्लस से संक्रमित मरीज पाई जाने के बाद अब उत्तर प्रदेश में भी अलर्ट घोशित किया गया है ऐसे में मुख्यमंत्री योगी अधनात ने दूसरे राज्यों की सीमा से सटे जिलों में बाहर से आ रहे लोगों का सैंपल लेकर उसकी जिनोम स्क्वेंसिंग के लिए किंग जॉर्श मेडिकल उनिवर्सिटी यानि कि के जीम यू भेशने के निर्देश दिये हैं मुख्यमंत्री योगी अधनात ने कहा है कि हवाई अड़े रेलवे स्टेशन स्वाबस अड़े पर भी पूरी सतर्कता बढ़ती जाए खतरनाक डेल्टा प्लस वैरियंट से बचाने के लिए सभी जरूरी उपाई किये जाए उदर विशेशे को नहीं ये सला दी है कि सरदर्द सर्दी जुखाम की कारल लगातार नाग बैने और गले में हो रही खराश को नजर अंदाज ना करें अब तक जो रोगी मिले हैं उनमें ये लक्षड पाए गए हैं तो जिस तरह से जल्टा वेरियंट का खत्रा बढ़ता जा रहा उसको देखते हो उत्तर प्रदेश में भी एलल्ट घोशित कर दिया गया है आपको बता दे कि फिलाल अभी तक उत्तर प्रदेश में कोई संकरमित मरीद नहीं मिला है वे उत्तर प्रदेश में चल रहे जिला पंचात अध्यक्ष चुनाओ के लिए भारती जनता पार्टी प्रत्याशियों की लिस्ट चारी की है जहां बीजेपी ने उन्नाव जिला पंचात अध्यक्ष चुनाओ में अरूर सिंग को उता रहा है लेकिन बवाल को बढ़ता द के बयानों का खंडन करते हुए अरूर सिंग ने बयान जारी किया है उन्हें सीबी आई के आरोप में क्लीन चिट दी गई है लेकिन मुझे विपक्षी लोग वसाने की कोशिश कर रहे हैं आप भी सुनिये अरूर सिंग ने क्या पूरा बयान दिया है बार प्रकट करूंगा और जो लोग मंगड़नती यह आरोप लगा रहे हैं मैं किसी भी केस में मुल्यंद नहीं हूं किसी भी हत्या के मुकदमे में नहीं हूं मेरा नाम एक्सिडेंट के केस में आया था पीडिता से जोडते हुए पीडिता का परिवार और पीडिता मेरी बहन जैसी है उन लोगों के साथ मेरी समवेदनाय पहले भी रही है आज भी है और आजीवन रहेंगे उन लोगों के प्रति मेरी कोई दोयस भावना नहीं थी जिस तिन वो था मैं अमरनाथ जी की यात्रा पर था CBI जैसी सबसे लोगप्रिय अति विश्वास पात्र संस्था के द्वारा CBI ने जाच किया था मुझे क्लीन शिट मिली है मेरे उपर कोई भी आरोग सिद्ध नहीं गुआ है वाईदाज नगरी आगरक के कलेक्टेट परिसर में वकील और पुलिस के बीच हुआ विवाद तूल पकड़ता जा रहा है आपको बता दे कि अधिवक्ता ब्रजेश भदोरिया के साथ हुए घटना क्रम को लेकर आगरा एडवोकेट बार एसोशियेशन सहीत कई लोगों ने पुलिस प्रशासन के खिलाब जिम कर प्रदर्शन किया आकरोशित बार एसोशियेशन के लोगों ने दिवानी चौराहे पर पुलिस के खिलाब नारेबाजरी करते हुए पुतला फूका और आपको बता दे कि अधिवक्ताओं की ये मांग है कि दोशी पुलिस करमियों के खिलाब कड़ी कारवाई की जाए और अधिवक्ता के खि पुलिस ने अभदलता की थी जो वकीदों के साथ हुआ है अन्याय अत्याचार हुआ है इसमें वकीदों की शिर्फ हम दोंगी एक मांग है कि जो नाई की मंदी ऐस हो है वो बर्दगास किया जाए पकीदों के खिलाब मुकतले वापिस्टिये जाए इसके अलाबा हम कहीं क मैं राष्टपती रामनात कोविंद उतर प्रदेश में अपने जर्मस्थान की यात्रा के लिए ट्रेन में सफर करेंगे जहां इस दोरान वाय स्कूल के दिनों और समात सेवा के शुरुआती दिनों के अपने पुराने परशितों के साथ मुलाकात करेंगे गौर तलब है क कि 15 साल के अंतराल के बात कोई निवर्तमान राष्टपती ट्रेन में सफर करेंगे राष्टपती के ट्रेन यात्रा की जानकारी मिलते ही बुलन शहर में भी पुलिस प्रिशासन पूरी तरह से अलर्ड पर है वह स्थानी पुलिस द्वारा रेल्वे पट्री के दोनों रही है कानपूर में सपाकारी करताओं ने महगाई के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है के इस सरकार के सपाईयों ने के लिए सरकार कोई भी काम नहीं कर रही है यह लगाता कारिकरताओं का कहना है और आपको बता दे कि प्रदर्शन के दौरान सपाईयों ने हाथों में पैनर भी लिया हुआ था और जूही के बारा देवी लिए सरकार ने स्वास्त विभाक को अभी से अलर्ट पर रहने के लिए इसी गड़ी में राजधानी लखनओ के सब भी अस्पताल एलल्ट मोड पर हैं माना जा रहा है कि 30 लहर का बच्चों पर काफी असर पर सकता है इसलिए बच्चों को लेकर जादा सतर्क पर रहने के लिए कहा गया है वहीं लगनव के अस्पतालों में पीडियाट्रिक वाल्ड तयार करने के निर्देश दिये गए है लोगबंधू में सौबेट के पीडियाट्रिक और मैटरिनिटी वाल्ड बन कर तयार हैं जिसमें 30 PICU और NICU बेड और 70 ऑक्सीजन युक्ट बेड हैं आपको बता दे कि मेडिकल स्टाफ लाजिस्टिक उपकरण की बेववस्था यहां पर की गई है मैंचे किसा दिक्षक दॉक्टर अजय शंकर चिपाठी ने बताया कि जरूरत पड़ेगी तो और बेड बढ़ा दिये जाएंगे साथी स्टाफ नर्स का प्रसिक्षर भी शुरू कर दिया गया है जैसा कि सासन ने हमको 15-15 दिन पहले आदेश किया था कि लोगबंदू अस्पताल मदर चाइल्ड कोईट केर सिंटर बनेगा हमें सौ बेड बनाने का आदेश मिला था जिसके ताथ हम लोग तैयारी शुरू किये थे और जैसा कि आपने देख रहे हैं सारी चीजे तैयारी आल्मोस्ट स्पाइनल स्टेज में हैं एकार दो दिन में लोग का काम पहले हो चुका था लेकिन फिर में आदेश मिला कि थोड़े से पाइप लाइन में और करेक्शन करना था उसके लिहाद से यह लोग काम कर रहे हैं आज यह अकल में काम पूरा हो जाएगा तो हमारे पास 30 बेट का ICU complete तयार मिलेगा और 100 बेट का हमारा पीडियाटिक वाइड जो oxygen less है और oxygen सहीथ है उस पर है जैसा कि उदर पीडियाटिक वाइड है हमारे पास वो हमने इस तरीके का बनाया है कि डेगोरेटिव बच्चों के लिए कि बच्चों को अपना अपन लगे और बच्च सुसाइटि उतर प्रदेश की कारेकारनी को सम्मानित किया गया है आपको बता दे कि डेट क्रॉस सुसाइटि उतर प्रदेश विगत कई सालों से किदार नात और मरनात यात्रा पर जाने वाले श्रधालों की सुक्सुधाव का ध्यान रख रहे हैं जिसके चलते पाकुर गंश लखनव के अध्यश पंडित अर्पितानन ने रेड क्रॉस सोसाइटी के पताधिकारियों को सम्मानित किया है। वही मौनसून के आने के साथ प्रदेश के अलग-अलग इलाकों में बारिश हो रही है। लिए नगर निगम से लेकर प्रिशासन तक पत्र लिखा गया है। अली नगर के लोगों का ये कहना है कि अब अगर रोड नहीं तो वोट नहीं। लखनाओं में शातिर जाल साजों के अंतर राश्टे गैंग का नाका पुलिस ने परदा फाश किया है। पुलिस ने बताया कि क्यांग के लोगों ने केरला से आए हुए चार पीडित को यूरोपियन देश भेजने का लालच दे कर शिकार बनाया था। पुलिस कमिशनर डीके ठाकुर्णेगर अपतारी करने वारी टीम को इनाम देने की खोशना की है। और उनको ट्रैप करके लखनों तक पहुँचाया गया, लखनों में होटल में उनको बंदक बनाके उनके पास सिलवा दस लाग टुपै मूल लेके यूरो, डॉलर और रुपै उनसे चीना गया। पहुचके दोनों पक्षों के बीच हुए मारपीट के मामले में दो लोगों को अरस्ट कर लिया गया है और आगे की कारवाई भी जारी है। यह थाना परसा मलिक के शेखवानी गाउं का वीडियो है। इसमें दो पक्षों में मेर काटने के विवाद को लेके मारपीट हुई है। मामूली मारपीट हुई है फिर भी पुलिस ने सतकार मौके पर पहुँचके दोनों पक्षों से दो दो बत्तियों को अरस्ट करके निरुधात्मत कारवाई की गई है और पाबंद किया है। मौके पर शांती है। वहीं पहाडों में ओर रही लगातार बारिश की वज़र से नदियों का जलिस्तर बढ़ता जा रहा है। पहाडी छेत्रों के होरे मौसम के बदलाव की वज़र से मैदानी लाकों में भी इसका सर साफ तोर पर दिखाई दे रहा है। रामपुर में भी नदियों का जलिस्त इन समस्त गाउं से संबंदित तहसील के अधिकारियों को एलट किया गया है और इसके अलावा जनपन में 36 बार चौकिया बनाए गई है फिलहाल जिलाधिकारी रविंद कुमार मांदर ने बताया कि बार प्रभावित छेत्रों का जायजा लिया जाएगा और लोगों से बार प्रभावित छेत्र नदियों से दूर रहने की भी हिदायत दी जाएगा जनपत की समय देशीलता को देखते हुए हमने पिछले माही इसमें बार समंदी बैठक की थी और एक बैठक माने मुख्यमित्री जी के दिश्टा में भी हो चुकी है समस्त जिलाधिकारियों की तो निर्देश ही दिये गए थे कि समय पूर हम लोग बार्ट से हमते समस्त तैयरे कर लें तो उसके क्रम में जनपत का परिदेश है दो सो अठारा गाओं ऐसे हैं जो बार प्रभावित छेत्रों में आते हैं और उन सभी गाओं से रेलिट इतने हमारे तैसिल हैं उन सभी को अ किसानों ने बड़ी संख्या में ट्रैक्टरों के जरिए गाजिपूर बॉर्डर के ओर कूच किया गाजिपूर बॉर्डर से यात्रा निकाली जाए गया और इस यात्रा को करने के साथ किसानों ने हमेशा की तरह तीनों काले कानून के खिलाव प्रदर्शन करने के साथ ही से रद कराने की भी मांग की है प्रदेश में सामने आया धर्मांतरन मामला बुतूल पकड़ता जा रहा है इसलिए और इसी सिर्सिले में एटीयस टीम साहरनपुर पहुची नागलताना चेत के गाउं शीतल खेडा में एटीयम की टीम धर्म बदलने जाने से जुड़े मामले मिजाच के लिए पहुची और इस मामले में एटीयस की पूछताच में यूवक ने बताया कि उसने कोई धर्म परिवर्तन नहीं किया है वो गांगरॉल इस्थित बजास शुगर मिल में नौकरी करता है यूवक ने बताया कि उसने जो किताब लिखी है उस किताब पर उसका एक फोटो लगा है इसी फोटो को उठा कर किसी ने उसके साथ ये शरारत की है आपको बता दे कि एटीयस ने मुहमद जांगीर और उमर गौतम नाम के दो व्यक्तियों को गिरफ्तार किया था इनके पास से एक हजार लोगों की सूची यूपी एटीयस को भी मिली थे मेरे पास भी आई वो टीम आई थी एटीयस भी आई पुलिस भी और भी एक पता नहीं कौन थी तीम फिर न्यू चैनल भी आगे सुबह से इसी चीज को लेगे बहुत टैंसन में मैं भी परिवार भी पूरा टैंसन में है और बार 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 एक तरह से मेंटली टॉर्चर मे मेरी बुक पब्लिस है और अभी थी तो उसमें हो सकता है यह भी सब कुछ हो सकता है इससे भी इंकार नहीं क्या जा सकता है लेकिन अभी इस वाइंसन भद्र के शक्ति नगा ठाना शेत में शौच के लिए गया चार बच्चों में तीन बच्चे नाले में जूप कर और उन की मौत हो गए जबकि एक बच्चे को पास में एक व्यक्ति के द्वारा बचा लिया गया बच्चा घाल हो गया और एंटीपी सी शक्ति नगर हॉस्पिटल में उसका इलाज चल रहा है घाल बच्चे का यह कहना है कि चारों बच्चे शौच के लिए गैत हुए थे और इसी घाल खडिया और गुदू चुवाब के एरिया में ख़जान के अंदर तीन बच्चे जैसा की बताया गया है कि सोच करने के लिए घाल हो सोच करने जाने की बाद बताई गी है नहाँ पर आती का ठीला गिर जाने से और पिर तूट वहां दब जाने से इला सामने नहीं है हिलाल की बुलेटिन में इतना ही देशनों की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रही है प्राइम टीवी